And welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे ambuja cement के बारे में। सो गाइस, ambuja cement के आज रिजल्ट्स आने वाले हैं और रिजल्ट के पहले स्टॉक में हमें गिरावट देखने को मिल रही है। स्टॉक काफ़ी प्रेशर में यहाँ पर ट्रेड कर रहा है आज के दिन। आ, कभी भी अपसाइड का मोमेंट और डाउनसाइड का मोमेंट हमें देखने को मिल रहा है मॉर्निंग से ही। और गाइस, क्या रिजल्ट के पहले की एक खामोशी है, क्या ऐसे रिजल्ट आने वाले हैं और एक्सपर्ट्स का मानना है कि रिजल्ट्स अच्छे आ सकते हैं। और क्या अगर मान लीजिएगा इस रिजल्ट्स ख़राब भी आते हैं तो क्या होगा, तो उसके लिए हमारे पास कोई सपोर्ट लेवल तो चाहिए ही। अगर रिजल्ट अच्छे आते हैं तो क्या टारगेट हो सकता है यहाँ पर ambuja cement में, तो वो भी हम देखेंगे। और काफ़ी कुछ बातें होंगी गाइस इस वीडियो में ambuja cement को लेकर, तो वीडियो को एंड तक देखना, इसके लेवल्स को हम देखने की कोशिश करेंगे और क्या ये स्टॉक में चल रहा है वो भी हम देखेंगे। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स की लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो गाइस बात कर रहे हैं ambuja cement LTD के बारे में, आप देख सकते हो। और आज स्टॉक कहाँ पे ट्रेड कर रहा है गाइस, तो स्टॉक ट्रेड कर रहा है मॉर्निंग से ही यहाँ पर तीन सौ साठ रुपये अब बीस पैसे के आसपास ही ये घूम रहा है। पचास पैसे तक ही गिरावट हमें देखने को मिल रही है। और ज़ीरो पॉइंट फोर्टीन परसेंट के हिसाब से स्टॉक बढ़ा है और आज इसके रिजल्ट्स आने वाले हैं और अभी तक डिक्लेयर नहीं किए गए हैं गाइस। और इसके चार्ट को हम देखें तो क्या इसके चार्ट में हो रहा है तो भी हम देख लेते हैं। तो ambuja cement के चार्ट पे हम पहले हम बात करेंगे वन वीक और डे वन चार्ट फ्रेम पर। तो गाइस यहाँ पर मैं पहले भी इस पर वीडियो बना चुका हूँ और अभी भी हम देख रहे हैं इसे क्या हो सकता है। तो गाइस स्टॉक में अगर देखो तो एक सपोर्ट रेजिस्टेंस स्टॉक्स यहाँ पर शो कर रहा है काफ़ी टाइम पहले से ही, और रेजिस्टेंस ले रहा है, कभी सपोर्ट ले रहा है तो कभी रेजिस्टेंस ले रहा है, और फिर यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर रेजिस्टेंस लिया, फिर सपोर्ट लिया, फिर रेजिस्टेंस लिया, फिर सपोर्ट लिया। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर पैटर्न यहाँ पर हमें दिखाई दे रहे हैं। और देखा जाए तो स्टॉक में अपसाइड डाउन मोमेंटम होते ही रहता है। और आप देख सकते हो हमें लग रहा था कि यहाँ से ऊपर की ओर जाएगा, तो गाइस डिपेंड करता है रिजल्ट्स के ऊपर। अगर मान लीजिए क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स अच्छे आ गए, अगर मान लीजिए इनके रिजल्ट गुड आ जाते हैं तो बिल्कुल यहाँ से स्टॉक ऊपर की ओर हक का ट्रेंड पकड़ लेगा। बट अभी तो ये बिल्कुल साइडवेज मोमेंटम कर रहा है और एक बड़ा मूव आ सकता है गाइस। जो इसके शेयर होल्डर्स हैं वो बिल्कुल यहाँ पर क्रॉस फिंगर करके बैठे होंगे कि क्या रिजल्ट्स आएंगे। तो गाइस यहाँ पर अगर मान लीजिए रिजल्ट्स अगर ख़राब भी आते हैं तो इसके पास एक पर्टिकुलर सपोर्ट लेवल है जो रहेगा यहाँ पर, वो सीधा यहाँ पे सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जाने की कोशिश करेगा। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि ये तीन सौ, आ, तीन सौ बीस के आसपास ये स्टॉक रुक सकता है, तीन सौ, आ, तीस या तीन सौ बीस के आसपास ये स्टॉक रुकने वाला है। और यहाँ पर हम आगे भी बढ़े तो वन वीक चार्ट फ्रेम पर भी आपको वही पैटर्न देखने को मिलेगा। बट यहाँ पर हमारे पास एक पॉजिटिव फैक्टर ये है कि यहाँ से स्टॉक में आप देखो सपोर्ट लेके ही एक बड़ा स्पाइक लगाया था, फिर रेजिस्टेंस लेके नीचे आया था, फिर इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लेके ऊपर गया था, फिर यहाँ से हल्का सा मोमेंटम आया, फिर यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर गया, फिर यहाँ पर ये ऑलरेडी सपोर्ट ले चुका है, तो यहाँ से ऊपर जाने के हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि यहीं से ऊपर जाएगा। तो डिपेंड करता है रिजल्ट्स के ऊपर क्या हो गए। और बिल्कुल पॉजिटिव पैटर्न है गाइस, एक फॉलिंग वेज पैटर्न यहाँ पर बन रहा है और यहाँ पर तो आपको एक फॉल एंड फ्लैग पैटर्न टाइप का यहाँ पर दिख जाएगा और यहाँ पर भी वही पैटर्न है, बिल्कुल एक रेंज में स्टॉक फंस फंसा हुआ है। और यहाँ पर अगर ऊपर की ओर ब्रेकआउट मिल जाता है तो एक बड़ा स्पाइक यहाँ पर पॉसिबल है गाइस। और टारगेट तो बड़े बड़े आप रख ही सकते हो, 400 से 500 तक का टारगेट भी आप रखो। यहाँ पर अगर रिजल्ट तगड़े आए तो जैसे ही कैंडल बनी है बड़ी वाली, वैसे ही यहाँ पर डे बाय डे उसमें अच्छा उछाल हमें देखने को मिल सकता है। सो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए पाँच दिन से ही स्टॉक में गिरावट है और यहाँ पर बेनिफिट मिलने वाला है। अगर रिजल्ट्स भी ख़राब आते, अच्छे भी आते हैं, अच्छे आते हैं तो बेनिफिट मिलेगा निचले प्राइस पे ख़रीदने के लिए, क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक आप खुद ही देख लो कि स्टॉक काफ़ी गिर चुका है, यहाँ से यहाँ तक आ गया है, तो यहाँ पर जंप भी उतना ही बड़ा रहेगा। तो पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर अगर आप देखोगे तो कितना स्टॉक में गिरावट हमें देखने को मिल रही है। तो पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर ग्यारह रुपये पैंसठ पैसे तक आसपास ये स्टॉक ऑलरेडी गिर चुका है थ्री पॉइंट थर्टीन परसेंट के हिसाब से। और एक महीने में अगर देखा जाए सैंतालीस रुपये पचहत्तर पैसे तक स्टॉक में गिरावट हमें देखने को मिल जाएगी। Eleven point seventy four seventy one percent के हिसाब से गिरावट हमें देखने को मिल रही है। और छः महीने में अगर देखो गाइस तो वही पैटर्न आपको देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पर अगर मैं एक ट्रेड लाइन बनाऊँ तो वही उसी प्रकार का पैटर्न आपको देखने को मिलेगा। ब्रेकआउट का वेट कर रहे हैं काफ़ी दिन से। और गिरावट की बात करें तो उनपचास रुपये पैंतीस पैसे तक गिर गया, ऑलमोस्ट पचास का ही समझ लीजिए, और बारह पॉइंट जीरो फाइव परसेंट के हिसाब से गिरावट है। अगर बात करें इसके मार्केट कैप की तो दमदार स्टॉक है गाइस। मार्केट कैप के हिसाब से भी एक तगड़ा स्टॉक है, सेवेंटी वन पॉइंट और फोर्टी नाइन थाउजेंड करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है और twenty two point twenty one का इसका पी रेशियो है। और डिविडेंड की बात करें फाइव परसेंट का डिविडेंड भी स्टॉक देता है। ओपन हुआ था तीन सौ बासठ रुपये पचास पैसे के प्राइस पे, आज हाई भी लगाया था तीन सौ चौंसठ रुपये पचास पैसे का और लो लगा दिया तीन सौ अट्ठावन रुपये जीरो पाँच पैसे का। तो अपसाइड डाउन मोमेंटम तो चल ही रहा है। टारगेट हमारा यही होगा, चार सौ बयालीस के आसपास का टारगेट आप रख सकते हो, चार सौ बयालीस रुपये पचास पैसे के आसपास का, दो सौ तिरसठ रुपये पंद्रह पैसे तक तो स्टॉक गिरा ही है नीचे की ओर। सो गाइस यहाँ पर अगर बात करें इसके प्रीवियस क्या रहे हैं परफॉर्मेंस, वो हम देख लेते हैं। तो गाइस बात करें अगर इसके नेट प्रॉफिट की तो इसके परफॉर्मेंस में आप देखो तो एक अच्छा उछाल हमें देखने को मिला है। और देखा जाए 2016 से एक अच्छा मोमेंटम के साथ ऊपर बढ़ा है। 2016 में इसने बीस हज़ार तिरानवे करोड़ का यहाँ पर रेवेन्यू गेन किया था। और बात करूँ अगर 2017 की तो 2017 में भी तेईस हज़ार छः सौ आठ करोड़ का रेवेन्यू गेन किया था। और 2018 की बात कर ले तो यहाँ पर छब्बीस हज़ार चालीस करोड़ का रेवेन्यू गेन किया है। और वही अगर देखा जाए 2019 में सत्ताईस हज़ार एक सौ तीन करोड़ का यहाँ पर रेवेन्यू गेन किया था। बट 2020 में कहीं ना कहीं कोविड के कारण एक गिरावट हमें देखने को मिली थी गाइस, और कोविड के कारण काफ़ी कंस्ट्रक्शंस यहाँ पर बंद किए गए थे, जिसके कारण से बड़ी गिरावट यहाँ पर देखने को मिली थी। और दो चौबीस हज़ार पाँच सौ सोलह करोड़ के आसपास का यहाँ पर डाउन एज हो गया था। बट वही अगर देखें तो रेवेन्यूज़ में भले ही गिरावट हो, बट यहाँ पर कंसिस्टेंट प्रॉफिट इसने कमाया था, नेट प्रॉफिट यहाँ पर कमाया था। और वही नेट प्रॉफिट अगर आप देखोगे 2020 में तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा तीन हज़ार बयानवे करोड़ के आसपास का यहाँ पर जो नेट प्रॉफिट है इसने गेन किया है। तो गाइस यहाँ पर अगर मैं एक चीज़ बताऊँ कि 2021 में यहाँ पर बिजनेसेस काफ़ी ग्रो कर रहे थे और देखा जाए तो इनकी प्रोडक्शन और सेलिंग भी काफ़ी ज़्यादा हुई होगी। तो यहाँ पर एक्सपेक्टेशंस बढ़ रही है इसको लेकर कि ambuja cement के results यहाँ पर 2020 में इतने थे, तो यहाँ से भी टॉप पर जाने वाले हैं, ऐसी एक्सपेक्टेशन हम कर सकते हैं। तो देखना होगा आगे क्या होता है। बट कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े भी अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं पॉजिटिव ही हम इन्हें कहेंगे, क्योंकि कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों में 86% जो लोग हैं गाइस वो यहाँ पर बाय करने के लिए कह रहे हैं, बाय कॉल दिया जा रहा है 86% लोगों की ओर से। और यहाँ पर 14% लोग क्या कह रहे हैं गाइस, सेल के लिए कह रहे हैं। तो डिपेंड करता है कि इस आगे क्या होगा। और वही अगर देखा जाए तो यहाँ पर ट्रेड वैल्यूज़ में भी कमी हमें देखने को मिली है। आज 10 लाख का है, कल था 14 लाख और 4 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी था। और वन वीक के एवरेज में चौबीस लाख का ट्रेड वैल्यू और इलेवन लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी, और वन मंथ के एवरेज में थर्टी फोर लाख का ट्रेड वैल्यू और सत्रह लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। तो देखना होगा कि क्या होता है। और वही गाइस वही अगर देखा जाए वन वीक के टाइम फ्रेम पर इसके प्राइस परफॉर्मेंस में भी थ्री इयर्स और वन ईयर का अपसाइड की ओर है, बट अब डाउन साइड की ओर है। तो यही एक अपॉर्चुनिटी है कि यहाँ पर अगर ये डाउन है तो बिल्कुल आप यहाँ पर खरीदारी कर सकते हो, क्योंकि इससे बड़ा मौका आपको नहीं मिलेगा। फोर परसेंट तक डाउन है, बट बाकी थ्री इयर्स का अगर देखा जाए seventy five point sixty one percent plus में है और वन ईयर का twenty five point forty seven percent plus में है। तो रजिस्टेंस भी काफ़ी टॉप पर यहाँ पर देखने को मिल रहा है, वन से थ्री सेवेंटी फोर का रजिस्टेंस है हाईएस्ट यहाँ पर, तो वहाँ तक भी जा सकता है स्टॉक। तो गाइस यहाँ पर अगर देखो ambuja cement में तो काफ़ी चीज़ें पॉजिटिव है, बट हमने यहाँ पर आपको क्या सपोर्ट है, क्या टारगेट है वो हमने आपके साथ शेयर किया है। और रिजल्ट्स के पहले की खामोशी है गाइस, और हमें तो लग रहा है कि रिजल्ट्स अच्छे ही आएंगे। देखते हैं आगे क्या होता है। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.